पखाने को हिंदी में गू और अंग्रेजी में पू कहते हैं। लेटरिन, पॉटी, टट्टी जैसे कई शब्द हैं, लेकिन उर्दू ने कमाल किया है। पखाने को खाने से जोड़ के रखा है और बात है भी सही, आफ्टर ऑल पखाना खाने से ही बनता है, उसी की नेक्स्ट स्टेट है। उर्दू में एक और शब्द है पाकीज़ा, जिसका मतलब होता है सुंदर, पवित्र, हसीन। तो आप सोचिए जरा, पा प्लस कीजा का मतलब जब सुंदर, पवित्र, हसीन है तो पा प्लस खाने का मतलब कम से कम इतना तिरस्कृत तो नहीं जितना गू या पू। तो आज हमारी कोशिश यही है कि पखाने को लेकर हम अपना नज़रिया कैसे पवित्र करें। कहते हैं मोशन से ही इमोशन। दुनिया का सबसे प्रसन्न व्यक्ति कौन? वो जो लैट्रिन से सफलतापूर्वक बाहर निकल रहा है। हम में से कई लोग हैं आधे अधूरे ही लौट आते हैं, पता ही नहीं चलता है हो गया कि नहीं हो गया है, जाना है कि नहीं जाना है, दोबारा जाना है, तिबारा जाना है, कंफ्यूजन रहता है। और ये कंफ्यूजन जाके बाद में कब्ज़ में बदल जाता है और फिर कब्ज से पाइल्स और नहीं तो फिर इरिटेबल बाउल सिंड्रोम कि हर इंपॉर्टेंट मौके पर लगता है शायद जान। तो मैं तो कहूँगा कि एक सही पॉटी न सिर्फ फिजिकल हेल्थ के लिए ज़रूरी है बल्कि इमोशनल हेल्थ और स्पिरिचुअल हेल्थ के लिए। और हमारी पॉटी गड़बड़ हुई है चार चीज़ों से। पहली, खाने में फाइबर की कमी। क्या है कि एक बढ़िया पॉटी के लिए 30 से 50 ग्राम फाइबर रोज़ खाना चाहिए और हम खा रहे हैं 10 से 15। हम एक्चुअल में सुपाच्य खाने के चक्कर में आ गए हैं। हम ओवर कुक्ड और ऑलमोस्ट पचा पचा ऐसा खाना खा रहे हैं। अरे जबकि खाना ऐसा होना चाहिए कि पेट में जाके थोड़ा ठहरे, थोड़ा प्रोसेस हो और पूरा का पूरा हजम नहीं हो जाए, थोड़ा निकलने के लिए भी बचे। दूसरा कारण यह है कि हम में से बहुत सारे लोग आरओ या बॉटल वाटर पीने लगे हैं। अब आरओ और बॉटल वाटर का जो टीडीएस होता है वो कम होता है, सौ से भी कम। और जो लो टीडीएस का पानी है वो जल्दी से अंदर एब्जॉर्ब हो जाता है, आंत में ठहरता नहीं है। और जब पानी आंत में नहीं ठहरता है तो फिर मल कड़ा हो जाता है। तो अगर सही पॉटी चाहिए तो साढ़े तीन सौ, तीन सौ टी डी एस का पानी होना चाहिए। तो या तो आप नॉर्मल पानी पिएं या जो R O T D S पानी है उसमें बराबरी का नॉर्मल पानी मिला के पिएं तो पॉटी सही हो सकती है। तीसरा कारण यह है कि हमारी आंत की मसल्स कमज़ोर हो गई हैं। जो लोग बहुत बैठे रहते हैं या जिनका थोड़ा पेट निकल आता है उनकी आंतों में दम नहीं रहती है। तो जब आंतों में दम नहीं होती है, उनकी जो मसल्स कमज़ोर हैं तो फिर मोशन नहीं बनता है। अब मोशन नहीं बनता है तो फिर आधा अधूरा मामला निकलता है, बीच में ही अटकी रहती है चीज़। एक बेहतरीन पॉटी वो होती है जो वन पीस सटाक में निकले। ये टुकड़े टुकड़े पॉटी कमज़ोर पॉटी है। चौथा कारण वेस्टर्न कमोड है। एक्चुअल में क्या है कि कुदरत ने हमारे आंत में एक लॉक लगाया है और ये लॉक इसलिए लगाया है कि चलते फिरते में हमारी पॉटी न गिर जाए। और ये सही तरीके से पूरा लॉक तभी खुलता है जब हम उखड़ू बैठे हुए हों, इंडियन स्टाइल में।
वेस्टर्न कमोड पर बैठने से लॉक आधा खुलता है, फिर पॉटी आधी निकलती है, मन की बात अधूरी रह जाती है। वेस्ट को ये समझने में कि उनके टॉयलेट का डिज़ाइन गड़बड़ है 200 साल लग गए, और अब वो अपने टॉयलेट के साथ कुछ ऐसे अटैचमेंट लगा रहे हैं ताकि उखड़ू बैठ सकें, स्क्वाटी पॉटी टाइप के। और हम लोग हैं कि अपना बढ़िया इंडियन डिज़ाइन छोड़ के कमोड लगवा रहे हैं। अब एक कमर्शियल बात करता हूँ। ये तो हम जानते हैं कि पॉटी गंदी चीज़ होती है, हमें अपवित्र कर सकती है, बीमार कर सकती है, लेकिन अब नई चीज़ पता चल रही है, इसका बिल्कुल उल्टा। हेल्दी लोगों की पॉटी लोगों की बीमारियाँ ठीक कर सकती है, और हेल्दी लोगों की पॉटी अब बीमार लोगों को खिलाई जा रही है। हाँ जी, खिलाई जा रही है। हालांकि मेडिकली इसको कहते हैं एफएमटी, मतलब फीकल माइक्रोबायोटा ट्रांसप्लांटेशन, और उसमें एक तरह से पॉटी खिलाते ही हैं, या तो कैप्सूल में भर के मुंह से खिला देते हैं, और अगर मुंह से खाने में ज़्यादा झिझक है तो फिर एनीमा से या एंडोस्कोपी से पीछे से दे देते हैं। और सेहतमंद लोगों की 50 ग्राम पॉटी 250 डॉलर तक में बिक रही है। तो सेहतमंद होने का एक ये भी फ़ायदा है कि आपकी रोज़ की पॉटी पच्चीस पचास हज़ार की हो जाए। कुछ नज़रिया बदला क्या?